जब हमें कोई जीमेल अकाउंट की ज़रूरत होती है, हम एक जीमेल अकाउंट अपने फ़ोन में बना लेते हैं, लेकिन उसे डिलीट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि डिलीट करना बहुत ही आसान है, लेकिन ये किसी को पता है नहीं कि आखिर डिलीट होता कहाँ से है। तो आज के इस वीडियो में आप सीख जाएंगे कि कैसे आप अपने फ़ोन से किसी भी जीमेल अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। उससे पहले आपको करना है क्या, सबसे पहले आपको जब भी कोई जीमेल अकाउंट को डिलीट करना है तो वह जीमेल आपके अकाउंट में लॉगिन होना चाहिए, आपके जीमेल एप्लीकेशन में लॉगिन होना चाहिए। तो जैसे कि आपका कोई एक email id है और वो आपके जीमेल एप्लीकेशन में लॉगिन है और आप उसे डिलीट करना चाहते हो तो कैसे करना है, आपको सबसे पहले करना क्या है, आपको आपका जीमेल एप्लीकेशन को ओपन करना है। जीमेल एप्लीकेशन ओपन कर लेते हो, फिर यहाँ पे देखिए थ्री लाइन दिखेगा सबसे ऊपर में, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, आपको इस थ्री लाइन पे क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करते हो सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए सेटिंग का ऑप्शन है, आपको इस सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपके फ़ोन में सारे email id यहाँ पे शो होंगे, जितने भी email id आपने अपने फ़ोन में लॉगिन किया है। तो आपको जो email id delete करना है आपको उस email id को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं सबसे नीचे वाला email id अभी डिलीट करके दिखाऊंगा, तो क्या करना है, आपको सबसे नीचे वाला email id को आपको सिलेक्ट कर लेना है, मतलब आप जो अपने email id को डिलीट करना चाहते हो। फिर यहाँ पे देखिए मैनेज योर गूगल अकाउंट का एक ऑप्शन है, आपको इस मैनेज योर गूगल अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। फिर क्या करना है आपको, देखिए होम के बगल में डाटा एंड प्राइवेसी का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करना है और जब इस पर क्लिक करते हो आपको सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आते हो तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं डिलीट योर गूगल अकाउंट का एक ऑप्शन है, लेकिन उसके पहले आपको थोड़ा सा गौर कीजिए, यहाँ पे देखिए डिलीट ए गूगल सर्विस है। तो इनसे क्या होगा, जब आप ये डिलीट गूगल सर्विस करते हैं तो इस email id पे जितने भी गूगल ड्राइव हो, चाहे कैलेंडर में आपने जो भी डाटा सेव किया था, चाहे अपने email id में जितने भी कॉन्टैक्ट्स आपने सेव किए थे, वो सारे डिलीट हो जाएंगे। लेकिन यदि आपको पूरा email id ही डिलीट करना है तो क्या करना है, आपको सबसे नीचे वाले डिलीट योर गूगल अकाउंट का जो ऑप्शन है आपको इसे सिलेक्ट करना है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं डिलीट योर गूगल अकाउंट है, delete your entire account and data, तो आपको सिंपल इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे इस पर क्लिक करते हो आपके सामने में कुछ पेज थोड़ा सा लोड लेगा और ऐसा इंटरफेस दिखेगा जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है जब तक ये पेज लोड ले रहा है। तो ये पेज लोड ले ली, ले चुका है और यहाँ पे देखिए आपको अपना पासवर्ड डालना है। आप इस email id का जो भी पासवर्ड है आपको पासवर्ड यहाँ पे डालना है और आपको पासवर्ड पता नहीं है तो आप यहाँ से भी फॉरगेट कर सकते हैं। फॉरगेट करके आपके नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डालने के बाद पासवर्ड फॉरगेट हो जाएगा। चलिए मैं अपना पासवर्ड यहाँ पे डाल देता हूँ, मैंने जो सेट किया था इस email id का, मैंने पासवर्ड डाल दिया। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन है, आपको इस नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके इसे वेरीफाई कर लेना है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, यदि पासवर्ड सही रहेगा तो ये नेक्स्ट आगे स्टेप पे पहुंच जाएगा, पासवर्ड गलत रहेगा तो आपका ऐसा नहीं आएगा। तो मेरा पासवर्ड सही था तो यहाँ पे देखिए साफ साफ आ चुका है कि डिलीट योर गूगल अकाउंट और सबसे नीचे यहाँ पे देखिए डिलीट अकाउंट का ऑप्शन है। तो आपको क्या करना है, येस, यहाँ पे देखिए दो नीचे चेक बॉक्स है, आपको इस चेक बॉक्स पे क्लिक कर लेना है। दोनों पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए डिलीट अकाउंट का ऑप्शन आ चुका है, आपको सिंपल डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो आपका जस्ट एक से दो मिनट के अंदर आपका जीमेल अकाउंट डिलीट हो जाएगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं ये प्लीज़ वेट लोडिंग ले रहा है और ये थोड़ी देर में ही ये मेरे जीमेल अकाउंट को डिलीट कर देगा और आपके फ़ोन से वो जीमेल अकाउंट डिलीट हो जाएगा।